Hi friends, RR fashion point पे आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको कुर्ती में कोट कॉलर फ्रंट स्लिट के साथ बनाना सिखाऊंगी। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने कुर्ती के बैक पोर्शन की कटिंग की है, जिस तरह हम simple kurti की कटिंग करते हैं, और उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अब फ्रंट पोर्शन की कटिंग के लिए मैंने ये डबल फोल्ड फैब्रिक लिया है। यहाँ से ओपन साइड है, यहाँ हम 2 इंचेस पे मार्क करेंगे। 2 इंचेस पे मार्क करने के बाद जो हमने बैक पोर्शन की कटिंग की है उसे यहाँ पर सेट करेंगे। 2 इंचेस एक्स्ट्रा छोड़ेंगे आगे की तरफ और बाकी सेम कटिंग कर लेंगे। अब फ्रंट पोर्शन में यहाँ विड्थ पे हम 3 इंचेस पे मार्क करेंगे। ये फ्रंट में मैंने विड्थ पे 3 इंचेस पे मार्क किया है। अब यहाँ लेंथ में 2 इंचेस पे मार्क करना है। यहाँ इस तरह एक बॉक्स रेडी करके नीचे की तरफ जो टोटल लेंथ रखनी है वहाँ तक मार्क करें। यहाँ मैंने 6 इंचेस तक मार्क किया है। अब यहाँ ऊपर की तरफ जो 3x2 का हमने बॉक्स बनाया था वहाँ पर हम इस तरह से वी शेप देंगे और लाइन को एक्सटेंड करेंगे। अब जहाँ से हमने टोटल लेंथ पे मार्क किया है वहाँ नीचे की तरफ हमें 1 इंच का इस तरह से गैप देके स्ट्रेट लाइन लेनी है और इस वी शेप को इस लाइन से हम इस तरह से गोलाई में मिला लेंगे। पूरी मार्किंग हो जाने के बाद अब हम इन मार्क्स के ऊपर कटिंग करेंगे। ये हमारा फ्रंट पोर्शन बनेगा। यहाँ से जो मैंने वी शेप एक्सटेंड किया था आप उसे स्ट्रेट में भी ले सकते हैं। इसके लिए जो मैंने 1 इंच पे मार्क किया था उसे स्ट्रेट ले लें। अब ये दोनों पोर्शंस की कटिंग हो चुकी है। अब फ्रंट पोर्शन को स्टिच करने के लिए हम इस तरह से एक्स्ट्रा फैब्रिक को इसके ऊपर सेट करेंगे।
और यहाँ टोटल शोल्डर लाइन से करीब 1 इंच छोड़ के इस तरह से हम गोलाई वाला शेप देके नीचे की तरफ एक्स्ट्रा फैब्रिक लेंगे। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। अब इस कुर्ती को हम घुमाएंगे और जो फ्रंट पोर्शन की मार्किंग है सेम उसी मार्किंग के हिसाब से इस फैब्रिक की भी कटिंग कर लेंगे। अब फ्रंट पोर्शन को स्टिच करने के लिए जो हमने स्ट्रिप कट की है पहले उसे साइड से हम स्टिच करेंगे। यहाँ हमें रफ स्टिच करनी है। अब देखिए जो ये हमारी सेंटर लाइन थी वहाँ से हमें करीब 1 इंच एक्स्ट्रा छोड़ना है और एक मार्क करना है। इस स्ट्रिप के ऊपर भी हम वहाँ पर मार्क कर लेंगे। अब इस मार्क से हम स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। सेम इसी शेप में हमें स्टिच करना है। ये पूरी स्टिच हम कुर्ती के नीचे तक लेंगे। यहाँ से हमारी ये स्लिट बनेगी। अब मार्क के ऊपर एक कट लगाएं और यहाँ गोलाई वाले शेप पे भी छोटे कट लगा दें। अब इसको हम पीछे की तरफ फोल्ड कर देंगे और इसको पहले अच्छे से आयरन करेंगे। दोनों साइड हमें इसी तरह से रेडी करने हैं। यहाँ जो ओपन एरिया है वहाँ पे एक रफ स्टिच कर दें। अब दोनों साइड रेडी हो जाने के बाद अब हम शोल्डर लाइन को स्टिच करेंगे। अब कुर्ती को कॉलर मेज़र करने के लिए हमें इस तरह से कुर्ती को सेट करना है और टेप को घुमाते हुए हम कॉलर की मेज़र लेंगे। यहाँ मेरी मेज़रमेंट में आ रहा है 5.5। अब कॉलर के लिए हम यहाँ 5.5 में करीब 2.5 एक्स्ट्रा लेके इस तरह डबल फोल्ड करेंगे।
5.5 में हम हाफ इंच सिलाई के लिए लेंगे। कॉलर की ब्रॉडनेस हम 3.5 रखेंगे। अब यहाँ से इस तरह एक बॉक्स रेडी करके जो हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है वहाँ इस तरह से स्लांटिंग लाइन लेंगे और यहाँ हाफ इंच ऊपर तक एक मार्क करके यहाँ से गोलाई बनाएंगे। मार्किंग हो जाने के बाद अब हम कॉलर की कटिंग कर लेंगे। आप चाहें तो कॉलर पे फिजिंग पेपर या बुकरम भी यूज़ कर सकते हैं। अब सेम हम इसी साइज़ का एक और फैब्रिक लेंगे और कॉलर को स्टिच करेंगे। यहाँ से करीब हाफ इंच छोड़ते हुए हमें कॉलर को स्टिच करना है। कॉलर स्टिच हो जाने के बाद जहाँ तक हमने हाफ इंच छोड़ के स्टिच की है वहाँ पे एक कट लगाना है। अब कॉलर को हम सीधा कर लेंगे। कॉलर को अटैच करने से पहले कॉलर को अच्छे से आयरन कर ले। अब कुर्ती को रॉन्ग साइड में रख के यहाँ से भी हमने जो कट लगाया था वहाँ से हम कॉलर लगाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से पूरे नेक को अच्छे से घुमाते हुए कॉलर को स्टिच करेंगे। यहाँ कुर्ती की सेंटर लाइन और कॉलर की सेंटर लाइन दोनों मिलने चाहिए। इस तरह कॉलर की एक स्टिच हो जाने के बाद दूसरी साइड भी हम कॉलर को इस तरह फोल्ड करके और किनारे पर स्टिच करेंगे।
इस तरह कॉलर को बिल्कुल स्ट्रेट लें और पूरे में स्टिच करें। पूरा कॉलर रेडी होने के बाद उसे इस तरह फोल्ड करके अच्छे से आयरन करें। दोनों स्लिट्स को हम एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करके यहाँ बटन यूज़ करेंगे और ये मेरा कोट कॉलर फ्रंट स्लिट के साथ रेडी हो चुका है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। Thank you watching for.